Hi everyone, good morning to you all. इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा स्पोर्ट्स फील्ड से जो भी कुछ लेटेस्ट अपडेट्स आए हैं, जो भी कुछ लेटेस्ट न्यूज़ आई है। पहले हम ओलंपिक्स की बात करेंगे, उसके बाद फिर हम बात करेंगे क्रिकेट फील्ड की। तो सबसे पहली खबर, आ, कल का जो मैच रहा, सिंधु का एक मुकाबला था ताई त्ज़ु यिंग के साथ में बैडमिंटन में। हमें बहुत उम्मीदें थी उस मैच को लेकर के कि पीवी सिंधु अच्छा प्रदर्शन करेंगी और फाइनल में अपनी जगह बनाएंगी, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। ताई त्ज़ु यिंग के सामने उनको दो जो उनकी गेम रहे दोनों में हार का सामना करना पड़ा। स्कोर लाइन की अगर मैं बात करूं तो पहला मुकाबला इक्कीस अठारह से ताई त्ज़ु यिंग ने जीता और दूसरे मुकाबले में सिंधु को बारह इक्कीस से हार का सामना करना पड़ा। तो इस तरह से दोनों मैचेस ताई त्ज़ु यिंग के खाते में गए और सिंधु को इस मैच में हार का सामना करना पड़ा। अब उसके बाद अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। वुमेन्स हॉकी से एक अच्छी खबर आई है और वो अच्छी खबर ये है कि कल के जो कल का जो मैच रहा उनका, उस मैच में साउथ अफ्रीका को उन्होंने चार तीन से हराया और उसके बाद में क्वार्टर फाइनल में अपनी जगह बनाई है और एक अच्छा प्रदर्शन टीम की तरफ से हमें देखने के लिए मिला है। उसके बाद अगली खबर की तरफ बढ़ेंगे तो वो जोकोविच से जुड़ी हुई खबर है। अब जोकोविच इतना बड़ा नाम, लेकिन ब्रॉन्ज मेडल जो मैच था उनका, उसमें भी उनको हार का सामना करना पड़ा। स्कोर लाइन की बात करें तो चार छः, छः सात और तीन छः से उन्होंने इस मैच को गंवा दिया। और अब आते हैं हम पांचवी खबर की तरफ, और जो कि है अब जो आज जो मैचेस होंगे भारत के, भारतीय खिलाड़ी जिनमें पार्टिसिपेट करेंगे, उन मैचेस की थोड़ी सी बात कर लेते हैं। हॉकी का एक मैच है जो कि साढ़े पाँच बजे शाम को शुरू होगा। उसके पहले शुरू होगा पाँच बजे बैडमिंटन का मैच जो कि ब्रॉन्ज मेडल मैच है। पीवी सिंधु के का ये मैच रहेगा और इस मैच में उम्मीदें सबको है कि पीवी सिंधु अच्छा प्रदर्शन करेंगी और बिंग जियुआ के खिलाफ उनका ये मैच होगा। और इस मैच में उम्मीदें सिंधु से इसलिए बेहतर प्रदर्शन की की जा रही क्योंकि जो पिछली बार दोनों प्लेयर्स आमने सामने हुए थे तब सिंधु ने बाजी मारी थी और सिंधु इनके सामने अच्छा प्रदर्शन करती हैं। तो उम्मीद है कि आज भारत को एक ब्रॉन्ज मेडल और मिलेगा जो कि सिंधु दिलवाएंगी। उसके बाद में एक और अच्छी न्यूज़ आई थी कल के, अगर आप पूरे गेम्स उठा करके देखेंगे वहाँ से, और वो खबर ये थी कि कमलप्रीत डिस्कस थ्रो में भारत के लिए उन्होंने फाइनल में अपनी जगह बनाई। जो क्वालिफिकेशन राउंड हुआ था उसमें सेकंड पोजीशन उनकी रही थी और उनसे भी एक मेडल की उम्मीद है, गोल्ड मेडल की ही उम्मीद हम तो करेंगे। और इस तरह से उनका भी प्रदर्शन अभी तक का रहा है जो मैंने आपको बताया। उसके बाद में सतीश कुमार का भी आज एक मुकाबला है बॉक्सिंग का, और ये मैच नौ बज के छत्तीस मिनट पर अब से कुछ देर बाद शुरू हो जाएगा, तो आप भी इस मैच को ज़रूर देखिएगा। तो इस तरह से जो भी अभी तक के ओलंपिक्स फील्ड से जुड़ी हुई खबरें थी वो मैंने बताई। एक खबर रह गई, वो भी मैं आपको जल्दी से बता दूं कि इक्कीस नए कोविड केसेस निकले हैं। अच्छी बात यह है कि एक भी प्लेयर इन्फेक्टेड नहीं है, जितने भी सपोर्ट स्टाफ हैं या फिर जो ऑफिशियल्स हैं वहाँ पर वो इन्फेक्टेड हुए हैं, प्लेयर्स इन्फेक्टेड नहीं हुए हैं जो गेम्स विलेज है वहाँ पर। तो एक खबर ये और थी। उसके बाद अब आ जाते हैं हम क्रिकेट फील्ड की तरफ। क्रिकेट फील्ड में तीन चार बड़ी बड़ी खबरें हैं, वो मैं शॉर्ट में ही बता दूंगा आपको, मेजर तो आपको इन्फॉर्मेशन पूरी होगी। इसुरु उदाना ने एक तो रिटायरमेंट अपना घोषित कर दिया है और उसके साथ ही अब सबके लिए शॉकिंग उनका ये डिसीजन रहा, क्योंकि हाल ही में देखा था उन्होंने अच्छा प्रदर्शन भी किया था और खेलते हुए आए हैं वो अभी, लेकिन अचानक से रिटायरमेंट की घोषणा कर देना ये अपने आप में एक बड़ी चीज़ थी। जो एक बड़ी खबर है उसके बारे में बता देता हूँ मैं आपको, आपने ऑलरेडी वो देख ली होगी, जो पाकिस्तान की एक लीग को लेकर के बहुत ज़्यादा चर्चा हो रही है, उसको लेकर के BCCI ने भी कंफ्यूजन दूर कर दिया था, लेकिन BCCI ने अदर बोर्ड्स को क्या बोला है वो मैं आपको बता देता हूं अभी। हालांकि BCCI ने ऑफिशियली इस बात को अनाउंस नहीं करा है, लेकिन BCCI के टॉप ऑफिशियल ने द संडे एक्सप्रेस न्यूज़पेपर से बात करते हुए इस बारे में बताया है। तो अब क्या द इंडियन एक्सप्रेस का ही है वो, तो जो भी कुछ उन्होंने बताया है वो मैं आपको वर्ड टू वर्ड उनका बता देता हूँ। पहले तो मैं आपको शॉर्ट में ब्रीफ कर दूँ कि उन्होंने क्या बोला है। उन्होंने साफ-साफ इस बात को बोला है, अदर बोर्ड्स को उन्होंने कहा है, इंडियन एक्सप्रेस में जो छपा है उसके हवाले से मैं आपको बता रहा हूँ। उन्होंने अदर बोर्ड्स को क्लियरली बोल दिया है कि आपके जो प्लेयर्स हैं वो इधर पार्टिसिपेट ना करें, और अगर वो करते हैं ऐसा तो फिर आगे चल करके जो भी क्रिकेटिंग एक्टिविटीज़ भारत में रहेंगी उसमें अलाउ नहीं किए जाएंगे वो सब लोग। वर्ड टू वर्ड क्या कुछ कहा है ऑफिशियल ने BCCI के, आ, ये मैं आपको बता देता हूँ। While, uh, while asking, uh, the boards not to allow their players to take part in the league, जो भी लीग है उसके, we have informed them that in case they do, they can't be part of cricketing activities in India. We have done this keeping nation interest. ये बात उन्होंने कही है। साथ में आगे उनसे और जब बातचीत हुई तो पीएसएल को लेकर के भी सवाल किया गया। उन्होंने कहा पीएसएल से हमारी कोई दिक्कत नहीं है, पीएसएल में जो प्लेयर्स खेलते हैं जिस तरह से उनके देश की लीग है वो वहाँ पर करें, लेकिन भारतीय नाम इस्तेमाल करके, भारतीय राज्य का नाम इस्तेमाल करके अगर वहाँ पर वो लीग कर रहे हैं तो वो चीज़ सही नहीं है, और जो वहाँ पे पार्टिसिपेट करेगा फिर भारत में जो भी क्रिकेटिंग एक्टिविटीज़ रहेगी, चाहे वो कमर्शियल कॉन्ट्रैक्ट्स हों या फिर क्रिकेटिंग एक्टिविटीज़ हों, उसमें अलाउ नहीं किए जाएंगे वो सारे प्लेयर्स। ये BCCI ने इन्फॉर्म कर दिया अदर बोर्ड्स को। अब ये चीज़ ऑफिशियली BCCI की तरफ से नहीं आई है, लेकिन ये जो मैंने आपको खबर बताई है ये BCCI के टॉप ऑफिशियल ने इस बात को कहा है। तो इस तरह से ये कुछ डेवलपमेंट चल रहा है। अभी तक की जितनी भी न्यूज़ थी लेटेस्ट वो सारी मैंने आपको इस वीडियो में बताई है। हर रोज़ की तरह ये वीडियो आपको रोज़ मिलता है, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आता हो तो प्लीज़ आप इसको लाइक कर दीजिए, कमेंट करके आप अपना फीडबैक भी दे सकते हैं। और इस खबर पर आपकी क्या राय है जो BCCI ने लिखा है अदर बोर्ड्स को, या पाकिस्तान जो ये लीग शुरू करना चाह रहा है उसकी आपकी क्या राय है, उसको आप कमेंट सेक्शन में जा कर के प्लीज़ बताइएगा। फिलहाल अभी इस वीडियो में इतना ही है। आप सबका इस वीडियो में जुड़ने के लिए बहुत-बहुत शुक्रिया।